हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है स्टडी ऑफ एजुकेशन सब्जेक्ट में। देखिए, आज की क्लास में हम लोग Carl Rogers का संवृत्ति का सिद्धांत पढ़ेंगे, संवृत्ति का सिद्धांत पढ़ेंगे, ठीक है, जिसे घटना विज्ञान का सिद्धांत भी बोलते हैं। यानी Carl Rogers का जो व्यक्तित्व का सिद्धांत उन्होंने दिया है उसको इस वीडियो में देखेंगे। देखिए, अगर वीडियो लंबी हो जाती है तो इसको हम दो भाग में पढ़ेंगे इस टॉपिक को। तो आज हम लोग पहले पहले पार्ट को पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Carl Rogers का व्यक्तित्व का संवृत्ति का सिद्धांत, ठीक है। Carl Rogers के व्यक्ति का जो है व्यक्तित्व का जो सिद्धांत है उसके बारे में जानेंगे, और जिसे हम संवृत्ति सिद्धांत या घटना विज्ञान का सिद्धांत भी बोलते हैं। तो देखिए, Carl Rogers के द्वारा जो दिया गया व्यक्तित्व का सिद्धांत है वो एक घटना विज्ञान के नियमों पर आधारित है, ठीक है। क्योंकि इनका घटना विज्ञान के नियमों पर आधारित है, क्योंकि इनका जो जो इनका जो सिद्धांत है वो व्यक्ति जो इनका सिद्धांत है वो मनोचिकित्सक से प्राप्त जो अनुभूतियां हैं उस पर आधारित है, ठीक है। जो भी मनोचिकित्सक हैं उनसे प्राप्त जो भी अनुभूति होती है उसी पर ये इनका सिद्धांत आधारित है। और इनके सिद्धांत का जो मुख्य उद्देश्य है वो व्यक्तित्व में होने वाले जो परिवर्तन होते हैं या वर्धन होते हैं उसका अध्ययन करना था। यानी इनका जो सिद्धांत है इसका जो मुख्य उद्देश्य था, जब ये इसका मनोचिकित्सक से प्राप्त जो अनुभूतियाँ हैं उस पर इनका सिद्धांत बेस्ड है, और साथ ही साथ जो इनके सिद्धांत का मुख्य उद्देश्य है वो व्यक्तित्व में होने वाले जो चेंजेस होते हैं और जो वृद्धि होती है उसके अध्ययन करना था। तो देखिए, इनका जो सिद्धांत है वो घटना विज्ञान पर आधारित है। सबसे पहले बात कर लेते हैं घटना विज्ञान। सबसे पहले जान लेते हैं कि ये घटना विज्ञान क्या है। तो देखिए, घटना विज्ञान के अंतर्गत व्यक्ति की जो अनुभूतियाँ होती हैं, जो भी उसका भाव होते हैं, जो मनो मनोवृत्तियाँ होती हैं तथा जो उनके अपने बारे में या फिर दूसरों के बारे में जो उसके खुद के व्यक्तिगत विचार होते हैं उस व्यक्ति के, उसी का अध्ययन इसके अंतर्गत किया जाता है। I hope आपको घटना विज्ञान समझ में आया होगा। देखिए, आगे चलते हैं तो जो रॉजर्स का जो सिद्धांत है वो मनोचिकित्सक द्वारा प्राप्त जो अनुभूतियों पर आधारित है। ये हम लोग को अभी हमने देखा शुरू में ही ये चीज़ मैंने आपको बताई कि जो रॉजर्स का सिद्धांत है वो मनोचिकित्सक द्वारा प्राप्त जो भी अनुभूतियाँ हैं उस पर आधारित है, और इसके सिद्धांत का जो मुख्य उद्देश्य है वो व्यक्तित्व में होने वाले जो परिवर्तन है तथा वृद्धि का अध्ययन करना था, ठीक है। देखिए, रॉजर्स ने अपने व्यक्तिगत सिद्धांत में मानव प्रकृति यानी ह्यूमन नेचर से संबंध कुछ अभिधारणाएं भी प्रस्तुत की हैं, ठीक है। जैसे कि स्वतंत्रता हो गया, तर्क संगतता हो गया, पवित्रता हो गया, परिवर्तनशीलता हो गया, व्यक्तिपरकता हो गया, सक्रियता हो गया, अनजा, अनजानेपन आदि पर अधिक इन्होंने इस टाइप इस टाइप की जो अवधारणाएं हैं इन पर जो है ज़्यादा जोर दिया, जबकि इन्होंने क्या किया कि गणनात्मक पक्षों पर कम जोर दिया है, ठीक है। तो गणनात्मक पक्ष यहाँ मतलब कि जैसे इन्होंने किस पर अधिक ज़ोर दिया, इन्होंने जो ये सारी अभिधारणाएँ जो उन्होंने दी उस पर अधिक ज़ोर दिया, ठीक है, बल्कि इनकी गणनात्मक पक्षों को कम ज़ोर दिया। देखिए इनके सिद्धांत को समझने के लिए हम इनके तीन भागों में बांटकर इनके सिद्धांत को समझ सकते हैं। इन्होंने जो सिद्धांत दिया उसको हम तीन भागों में बांट करके अच्छे से समझा सकता है। पहला है कि जो व्यक्तित्व का स्थायी पक्ष यानी इंड्यूरिंग एस्पेक्ट ऑफ पर्सनालिटी, दूसरा व्यक्तित्व का गति की पक्ष यानी डायनामिक्स ऑफ पर्सनालिटी, और तीसरा है व्यक्तित्व का विकास यानी डेवलपमेंट ऑफ पर्सनालिटी। तो आज की अगर वीडियो अगर लंबी हो, हो जाती है तो हम इसके सबसे पहले पहले टाइप को हम इसमें समझेंगे और नेक्स्ट टाइप हम जो है दूसरी वीडियो में समझेंगे, ठीक है। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए रोजर्स के जो सिद्धांत है इसको तीन भागों में उन्होंने बांटा। इसका मतलब जो व्यक्तित्व में स्थायी पक्ष होते हैं, किसी भी किसी भी व्यक्ति के व्यक्तित्व को समझने के लिए उसमें बहुत चीज़ें हमको समझनी पड़ती हैं। तो सबसे पहले जो रॉजर्स हैं इन्होंने व्यक्तित्व के स्थायी पक्ष की बात की, फिर व्यक्तित्व के गति की यानी कि उनमें जो व्यक्तित्व में जो परिवर्तनशील पक्ष होते हैं उनकी बात की, और फिर व्यक्तित्व के विकास की बात की। तो इस तरह वन बाई वन करके हम इसको देखेंगे। तो देखिए सबसे पहले बात करेंगे हम व्यक्तित्व के स्थायी पक्ष की, ठीक है, यानी इंड्यूरिंग एस्पेक्ट्स ऑफ पर्सनालिटी। देखिए जो व्यक्तित्व का स्थायी पक्ष है इसके अंतर्गत इन्होंने दो तरीके के महत्वपूर्ण पक्षों की बात की। सबसे पहला जो प्राणी और दूसरा आत्मन, ठीक है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं प्राणी की। देखिए प्राणी क्या होता है कि रॉजर्स के अनुसार जो प्राणी होता है वो एक दैहिक जीव होता है, जो कि चाहे वो फिजिकल हो चाहे साइकोलॉजिकल हो, दोनों प्रकार की एक्टिविटीज़ क्या होता है ये जो प्राणी होता है वो करता है। इनके रॉजर्स के अनुसार क्या होता है कि प्राणी जो होता है वो सभी प्रकार की जो अनुभूतियों का केंद्र माना जाता है, ठीक है। इन अनुभूतियों में जो है दैहिक गतिविधियाँ, चाहे वो शारीरिक गतिविधियों से संबंधित जो भी अनुभूतियाँ, साथ ही साथ जो कि बाह्य वातावरण की जो घटनाएँ हैं, जो बाहर हमारे जो इन्वायरमेंट में जो घटनाओं को वो हम देखते हैं, उसकी जो अनुभूतियाँ दोनों ही क्या होती हैं, सम्मिलित होती हैं, ठीक है। और इन्होंने सबसे महत्वपूर्ण बात आगे जो प्राणी के अंतर्गत इन्होंने बात की वो प्रासंगिक क्षेत्र की बात की। प्रासंगिक क्षेत्र क्या होता है हम इसको देख लेते हैं। देखिए प्रासंगिक क्षेत्र जो हमारा होता है, जो हमारी कॉन्शियस माइंड, ठीक है, जो हमारा कॉन्शियस माइंड या फिर अनकॉन्शियस माइंड, ठीक है, इसको इस तरीके से देख सकते हैं। प्रासंगिक क्षेत्र की बात कर रहे हैं कि जो हमारा एक, देखिए विभिन्न प्रकार की जो है व्यक्ति में क्या होती हैं, एक कॉन्शियस होती हैं अनुभूतियाँ होती हैं, एक अनकॉन्शियस अनुभूतियाँ होती हैं, यानी एक चेतन अनुभूति होती है, एक अचेतन अनुभूति होती है। इन दोनों का सम्मिश्रण ही जिस क्षेत्र का निर्माण करता है, ठीक है, जो क्षेत्र बनाता है उसे ही हम प्रासंगिक क्षेत्र कह सकते हैं। सीधे शब्दों में कह सकते हैं कि जो, जो हमारे अनकॉन्शियस हो, अनकॉन्शियस जो अनुभूतियाँ होती हैं और जो कॉन्शियस अनुभूतियाँ होती हैं, इनका जहाँ मिला जुला मिला जुला के इन दोनों को जिस क्षेत्र का हम निर्माण कर देते हैं या जिस क्षेत्र में का निर्माण हो जाता है उसी को हम क्या बोल देते हैं, प्रासंगिक क्षेत्र, ठीक है। I hope आपको प्रासंगिक क्षेत्र समझ में आया होगा।
अब देखिए रॉजर्स के अनुसार क्या होता है, मानव व्यवहार का जो मुख्य कारण होता है उन्होंने इसी प्रासंगिक क्षेत्र को ही माना है। यानी कि जो मानव का व्यवहार होता है उसका जो मेन रीज़न क्या माना है इन्होंने, इसी प्रासंगिक क्षेत्र को माना है। क्या कह रहे हैं कि किसी व्यक्ति द्वारा अपने प्रासंगिक क्षेत्र को सही सही जानना तथा किसी अन्य व्यक्ति, दूसरे व्यक्ति के द्वारा उसके प्रासंगिक क्षेत्र के बारे में नहीं जान पाना ही इस क्षेत्र की क्या होती है, मुख्य विशेषता होती है। यानी कि जो ये प्रासंगिक क्षेत्र होता है, कोई भी व्यक्ति इस प्रासंगिक क्षेत्र के बारे में जान सकता है, खुद के प्रासंगिक क्षेत्र के बारे में जान सकता है। वहीं अगर कोई दूसरा व्यक्ति है वो दूसरे के प्रासंगिक क्षेत्र के बारे में नहीं जान सकता, ठीक है, जान पाता। तो यही इसकी मुख्य विशेषता है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि जब जो विशेषज्ञ होते हैं, ठीक है, जो साइकोलॉजिस्ट होते हैं या इस फील्ड के जो विशेषज्ञ होते हैं, ये क्या करते हैं कि दूसरे के जो ये प्रासंगिक क्षेत्र है उसके बारे में थोड़ा बहुत जान सकते हैं, ठीक है। आप देखिए कभी-कभी आप साइकोलॉजिस्ट की बात करते हैं कि इनके पास हम जाते हैं तो वो क्या करते हैं, हमारे एक अनकॉन्शियस माइंड में क्या चल रहा है ये जानने की वो कोशिश करते हैं। तो एक तरीके से ये आ, इस तरीके की जो विशेषज्ञ हैं वही इस प्रासंगिक क्षेत्र के बारे में थोड़ा बहुत दूसरों के बारे में जान सकते हैं, ठीक है। दूसरी बात करते हैं आत्मन की। आत्मन का मतलब यहाँ सेल्फ, और यहाँ प्राणी की इंग्लिश जो है ऑर्गेनिज्म की बात करते हैं, ठीक है। प्राणी को इंग्लिश में बोलते हैं ऑर्ग ऑर्गेनिज्म, ठीक है। और जो आत्मन है इसको जो बोलते हैं वो सेल्फ है। देखिए अब आत्मन की बात करते हैं तो देखिए रॉजर्स ने व्यक्तित्व के सिद्धांत का दूसरा महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट ये आत्मन ही बताया, ठीक है। आत्मन जो होता है वो अनुभव के आधार पर व्यक्ति के प्रासंगिक क्षेत्र का जो भाग अधिक विशिष्ट हो जाता है उसे ही आत्मन कहते हैं। देखिए क्या होता है कि जब हमारे पास क्या होता है कि जो अनुभव, हमारे जो अनुभव होते हैं उससे क्या होता है कि कुछ चीज़ें हमारी जो है ज़्यादा ही अधिक मतलब डेवलप होती जाती हैं, ज़्यादा ही अधिक मतलब ज़्यादा अधिक विशिष्ट होती जाती हैं, ठीक है। कुछ भाग हमारा क्या होता है, हमें कुछ एक्सपीरियंस होते हैं लाइफ के, उसके थ्रू कुछ चीज़ें ज़्यादा पक्की होती जाती हैं हमारे एक्सपीरियंस बार बार, क्योंकि हमको एक ही तरीके का एक्सपीरियंस हो तो क्या होगा कि हम उस चीज़ को पर्टिकुलर उस फील्ड को ज़्यादा विशिष्ट समझने लगेंगे कि ये चीज़ एकदम पर्टिकुलर सही है। तो यही हमारा क्या है, आत्मन होता है। यानी कि जो भी अनुभव के आधार पर व्यक्ति का जो भी प्रासंगिक क्षेत्र है का जो भाग अधिक विशिष्ट हो जाता है, ठीक है। क्या रहे कि अनुभव के आधार पर व्यक्ति के प्रासंगिक क्षेत्र का जो भाग अधिक विशिष्ट हो जाता है उसे ही हम क्या बोल देते हैं, आत्मन बोल देते हैं। देखिए आत्मन में क्या होता है कि व्यक्ति की कोई अलग विमा नहीं होती, ये क्या होता है, ये शैशवावस्था से ही डेवलप होना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। इसमें क्या होता है कि शिशु की जो भी अनुभूतियाँ होती हैं, एक अंश, एक, एक कोई अंश होता है या भाग होता है, वो क्या होता है अधिक ही क्या होता है कि डेवलप होने लगता है मतलब अधिक ही उस पर विशिष्ट विशिष्ट होने लगता है उसके लिए। अब सिर्फ़ क्या होता है धीरे धीरे मैं के रूप में विशिष्ट होने लगता है। अपनी पहचान के प्रति क्या होता है, अगत व सजग होने लगता है। उससे क्या होता है, अच्छे या बुरे का ज्ञान होने लगता है। सुख सुख और दुख दोनों प्रकार के अनुभूतियों का वो अंतर करना अब क्या होता है, सीख लेता है। और वह किसी भी जो बाहरी जो कसौटियाँ पर जो अनुभूतियों की प्रभावशीलता की भी जाँच करना प्रारंभ कर देता है, तब से ही उसका आत्मन क्या होता है, विकसित होने लगता है। यानी ये जो आत्मन है, ये शैशवावस्था से ही डेवलप होना स्टार्ट कर देता है। और आत्मन में दो तरीके के सब सिस्टम भी इन्होंने बताया, यानी दो तरीके के उपतंत्र भी इसके अंतर्गत बताए। पहला है आत्मसंप्रत्यय, दूसरा है आदर्श आत्मन। देखिए, आत्मसंप्रत्यय का इंग्लिश में सेल्फ कॉन्सेप्ट बोलते हैं और आदर्श आत्मन का मतलब आइडियल सेल्फ। सबसे पहले बात करेंगे तो आत्मसंप्रत्यय की। अब ये आत्मसंप्रत्यय क्या है? देखिए, आत्मसंप्रत्यय से तात्पर्य जो होता है कि व्यक्ति के उन सभी पक्षों एवं अनुभूतियों से होता है जिनसे व्यक्ति अवगत होता है। ठीक है, व्यक्ति यहाँ यद्यपि व्यक्ति का यह प्रत्यक्षण सदैव सही नहीं होता है। देखिए, आत्मसंप्रत्यय का सीधा कॉन्सेप्ट है कि खुद से जो भी व्यक्ति को अनुभूतियाँ होती हैं उसके बारे में उसका खुद का व्यक्तिगत विचार, यानी खुद के खुद से बनाए गए जो अपने एक्सपीरियंस के आधार पर, अपने अनुभूतियों के आधार पर जो भी उसने खुद के विचार खुद के विचार डेवलप किए हैं, उसे ही हम बोलते हैं सेल्फ कॉन्सेप्ट। तो ऐसा नहीं है कि हमेशा सही ही होता है, कभी-कभी ये सही नहीं होता। फिर भी व्यक्ति आत्मसंप्रत्यय को प्रायः अपने बारे में कुछ कहे जाने वाले विशेष प्रकार के जैसे कथन होते हैं उनके द्वारा क्या करता है, व्यक्त करता है, बताता है। जैसे अपनों को दूसरों के सामने प्रस्तुत करते हुए वह कह सकता है कि मैं एक ऐसा व्यक्ति हूँ जो, तो इस टाइप के जो वर्ड्स होते हैं वो क्या करते हैं, एक तरीके के उसके सेल्फ कॉन्सेप्ट को दिखाते हैं। ठीक है, इसमें दो तरीके की विशेषता होती है आत्मसंप्रत्यय में। तो पहली विशेषता हम देखेंगे कि अगर मान लीजिए कि आपका एक सेल्फ कॉन्सेप्ट क्या होता है, निर्माण हो जाता है, तो उनमें किसी प्रकार के परिवर्तन नहीं हो नहीं होता है। ठीक है, नहीं होता। मतलब अगर आपने किसी प्रकार का सेल्फ कॉन्सेप्ट किसी बारे में डेवलप कर लिया तो उसमें क्या होता है, चेंजेस होना कठिन होता है। व्यक्ति क्या करता है, आत्मसंप्रत्यय के साथ अगर मान लीजिए कि आत्मसंप्रत्यय के साथ कुछ जुड़ी असंगत अनुभूतियों को स्वीकार नहीं करते हम, ठीक है, यदि उसे स्वीकार भी कर लेते हैं, मान लीजिए हमारा कोई सेल्फ कॉन्सेप्ट डेवलप हो गया किसी भी पर्टिकुलर चीज़ के लिए, तो हम उसको नहीं बदल पाते। ठीक है, अगर हमको मान लीजिए उसे बदलने की कोशिश भी कुछ बदलने की कोशिश भी हम करते हैं तो उसे उस फॉर्म में नहीं स्वीकार कर पाते, उसे डिसऑर्डर फॉर्म में ही स्वीकार कर पाते हैं। और जो हमारा परंतु जैसे मान लीजिए, और दूसरी बात करते हैं कि आत्मसंप्रत्यय, ठीक है। दूसरी जो विशेषता है आत्मसंप्रत्यय की, पहला तो ये है कि अगर हम एक बार हमारा कॉन्सेप्ट डेवलप हो गया तो हम उसे क्या करते हैं, उसमें परिवर्तन नहीं ले आते। अगर ले आना भी पड़े तो हम उसे एक डिसऑर्डर फॉर्म में स्वीकार करते हैं, ठीक है, डिसऑर्डर फॉर्म में ही उसको लेते हैं। दूसरे इसका विशेषता है कि जो आत्मसंप्रत्यय होती है उसमें जो है एक बायोलॉजिकल सेल्फ से भिन्न होती है। अब ये बायोलॉजिकल सेल्फ क्या है, देखिए जो जैविक आत्मन से कुछ अंश से अवगत होने पर वह आत्मसंप्रत्यय बन जाता है। इसको एग्जाम्पल के थ्रू समझ सकते हैं। ऐसे ये थोड़ा सा कठिन लैंग्वेज में लिखा है, लेकिन इसको जब हम एक एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे तो ये समझ में आ जाएगा। देखिए जब कभी भी व्यक्ति के गुर्दे यानी कि जो भी उनके गुर, जब गुर्दे व्यक्ति के जैविक संप्रत्यय, ठीक है, का कॉन्सेप्ट होते हैं, परंतु यदि व्यक्ति के गुर्दे में पथरी बन जाए तो उन्हें क्या होता है, पेट दर्द होने लगता है। तो जो गुर्दा है उसका एक आत्मसंप्रत्यय का अंश बन जाता है। यानी पहले एक बायोलॉजिकल कॉन्सेप्ट था ये गुर्दे का, लेकिन जब वही जब वही क्या बन जाता है, पथरी बन के शरीर में आता है, तो उसको क्या होता है, ये हमारा एक, एक सेल्फ कॉन्सेप्ट का मुद्दा बन जाता है। तो I hope आपको ये एग्जाम्पल समझ में आया होगा। आगे बात करेंगे आदर्श आत्मन की। देखिए आदर्श आत्मन क्या होता है, आदर्श आत्मा से तात्पर्य होता है ऐसी व्यक्ति के स्वयं के बारे में विकसित की गई आदर्श छवि से, ठीक है, जो वह खुद में डेवलप करने की कोशिश करता है, मतलब एक अपने में होने की आ, सोचता है कि ऐसी चीज़ें मुझमें हो। कहने का तात्पर्य है कि जो आदर्श आत्मन होता है उसमें व्यक्ति स्वयं के बारे में विकसित की गई जो आदर्श छवि से होता है। आदर्श आत्मन में क्या होता है कि इसमें धनात्मक गुण समाहित होते हैं, यानी पॉजिटिव एट्रीब्यूट्स भी इसमें समाहित होते हैं, जिन्हें क्या होता है व्यक्ति अपने में विकसित होने का सपना देखता है एक तरीके से, कि जैसे कोई व्यक्ति चाहता है कि हमारे में ये आदत डेवलप हो जाए, हम ऐसे हो जाएं, तो ये जो हमारा है आदर्श आत्मन। लेकिन जो रॉजर्स हैं ये कहते हैं कि एक सामान्य और सुविकसित व्यक्ति के आदर्श आत्मन और प्रत्यक्षित आत्मन में कोई अंतर नहीं होता है। तो क्या होता है, अगर मान लीजिए किसी भी व्यक्ति के जो आदर्श आत्मन है, जैसा वो चाहता है और जैसा वो है, उनके बीच में अगर डिफरेंस नहीं है तो क्या होता है, वो एक सुविकसित व्यक्तित्व वाला व्यक्ति कहलाएगा। लेकिन वहीं अगर व्यक्ति में समायोजन में असंगतता होती है तो ये जो दोनों प्रकार के जो आत्मन है, यानी जो आदर्श आत्मन है और जो प्रत्यक्षित आत्मन है, तो यानी इन दोनों में क्या होता है, जो अंतर होते हैं वो बढ़ता जाता है, ठीक है। इस तरीके से आदर्श आत्मन क्या होता है, वस्तुतः क्या होता है, इन दोनों आत्मनों के बीच या अंतर अगर ज़्यादा हो तो ये एक अस्वस्थ व्यक्तित्व को दिखाता है। तो I hope आपको ये आदर्श आत्मन समझ में आया होगा। तो देखिए हमने इसका पहला पार्ट पढ़ लिया और दूसरा आगे देखेंगे तो उसका दूसरा व्यक्तित्व का गतिक जो इसका पक्ष है, इसको भी देखेंगे, लेकिन आज की वीडियो ज़्यादा बड़ी हो जाती है, पंद्रह मिनट की हो चुकी है तो हम इसको नेक्स्ट, इस वीडियो के नेक्स्ट पार्ट में समझेंगे। तो आई आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। और साथ ही साथ अगर आप इस थ्योरी को पढ़ना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं इसका एक लिंक दे दूँगी, आप मेरे ब्लॉग पे जाके उसको पढ़ सकते हैं। तो मिल, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें और मिलते हैं अगले वीडियो में। पढ़ते रहें मेरे साथ, बने रहें। Thank you friends.